M.K. नारायनन का जीवन परिचे M.K. नारायनन भारत के एक पूल राष्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार रहे चुके हैं, M.K. नारायनन का पूरा नाम, मयन कोडू केलाथ नारायनन है. इनका जन्द 10 मार्च 1934 में केरल राज्य के पलककर जिले के ओट तापलम में हुआ था. नारायनन नी स्कूली शिक्षा मद्रावस क्रिष्चन कॉलेज हाय, सेकंडरी स्कूल से की, उन्होंने अपनी सनातक की पढ़ाई लुयूला कॉलेज, चेन्नाई से पूरी की, उन्होंने अपनी शादी, पग्मिनी नारायनन से शादी की है, और एक बेटा, विजे और एक मीना ए उनके दामाद अजीत नाम बियार BPL लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंद निदेशक हैं। M.K. नारायनन 1955 में भारतिय पुलिस सेवा में शामिल हुए। और सर्वोज अंकों के साथ उत्तीर्न हुए। पूर्ववर्ती मदरास राज्य में उपविभागिय पुलिस अधिकारी के रूप में एक संक्षिप्त कार्यकाल के बाद। वह फरवरी 1969 में इंटेलिजन्स बयूरों में प्रतिनी युक्ती पर चले गए। उनका शेश सेवा करिय भारत सरकार के अधिन मुख्य रूप से इंटेलिजन्स बयूरों में बीता, जिसमें उन्होंने आंतरेक और राष्ट्रिय सुरक्षा से संबंधित कई मुद्दों को निप्टाया। एक वर्ष के लिए सयुक्त खुफिया समिती का नित्रित्व करने से पहले। उन्होंने 1987 से 1990 तक इंटेलिजन्स बयूरों आईबी का नित्रित्व किया। 1992 में सेवानिवृत होने से पहले। वह 1991 में फिर से आईबी के प्रमुख बने। फिर उन्हें प्रधान मंत्री की आंतरिक सुरक्षा के लिए विशेश सलाहकार नियुक्त किया गया। भारत की शिरुवात मई 2004 में हुई। वह 2005 से 2010 तक राज्य मंत्री के पद के साथ। भारतिय राष्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार थे। उन्होंने भारत अमेरिका नागरिक परमानु समझोते की बातचीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाय। उन्होंने गोपाल कृष्ण गांधी से पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का पद संभाला। जिनका नंदीग्राम और सिंगूर में हिंसा जैसे महत्वपूर्ण मुद्दों पर ततकालीन CPI शासित राज्ये के साथ कुछ मत्पेद थे। मैयन कोजू केलात नारायनन एक पूर्व भारतिय पुलिस सेवा अधिकारी हैं। वह 2005 से 2010 तक भारत के राश्ट्रिय सुरक्षा सलाहकार थे। उन्होंने जन्वरी 2005 में अपने पूर्ववर्ती ज्योतिंद नाथ दीक्षित के निधन के बाद ये भूमे कानिभाई। इसके बाद उन्होंने 2010 से 2014 तक पश्चिम बंगाल के 19-वे राजयपाल के रूप में कार्य किया। भारत सरकार ने उन्हें 1992 में पद्मश्री के नागरिक सम्मान से सम्मानित किया।